हेलो फ्रेंड्स, वायरल विवेक में आपका स्वागत है। मैं विवेक कुमार आज आपको ईपीएफओ के स्टेटमेंट को आप देख सकते हैं, जो आपका ईपीएफओ का पासबुक है उसे आप कैसे चेक कर सकते हैं और उसमें क्या-क्या पार्टिकुलर्स हैं वो चीज़ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। क्योंकि ईपीएफ का जो स्टेटमेंट होता है, यानी कि जो आप पासबुक डाउनलोड करते हैं, उसमें तीन तरह के वेरिएंट होते हैं, जो कि मैं आपको डाउनलोड करके आज दिखाऊंगा भी, और उसमें कौन सा वेरिएंट में कितना क्लेम आप कर सकते हैं, कौन सा आप नहीं क्लेम कर सकते, वो सारी चीज़ें मैं आज आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो आपको मालूम होगा कि मैंने उसमें जो बताया था कि आप ईपीएफओ यानी अपना पीएफ का पैसा कैसे विड्रॉ कर सकते हैं, कैसे क्लेम कर सकते हैं ऑनलाइन, और वो कितने दिनों में आपके अकाउंट में आ जाता है, तो उसके बारे में मैंने आपको डिटेल्स बताया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि PF पासबुक में क्या-क्या डिटेल्स हैं और क्या-क्या आपको बेनिफिट्स मिलेंगे और कैसे उसे चेक किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं मैं ईपीएफओ के पोर्टल पे हूँ। ईपीएफओ में आपको गूगल क्रोम में टाइप करना है या जो भी ब्राउज़र आप अपने डेस्कटॉप या मोबाइल में जिसमें भी यूज़ कर रहे हैं उसमें आपको ईपीएफओ सर्च करना है। ईपीएफओ सर्च करने के बाद सबसे पहला लिंक ये आपका ओपन होगा, एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे मैंने अभी क्लिक किया, देख सकते हैं आप। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरह का एक डैशबोर्ड खुलेगा। ठीक है, डैशबोर्ड में आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है, सर्विसेज, स्टेबलाइजमेंट, ईपीएफ कॉर्नर, मिसलेनियस वगैरह कुछ ऑप्शंस है ऐसे ही। ठीक है, तो आपको सबसे पहले सर्विसेज के ऑप्शन में जाना है। यहाँ पे दो ऑप्शन है, फॉर एम्प्लॉयर्स और फॉर एम्प्लॉयज़। तो जैसा मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था, आपको एम्प्लॉयज़ वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। एम्प्लॉयज़ वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि नीचे कुछ ऑप्शंस हैं यहाँ सर्विसेज के अंदर, जिसमें आपका मेंबर पासबुक है, मेंबर यूएन ऑनलाइन सर्विसेज है। तो मैंने आपको कल ही बताया था कि मेंबर यूएन ऑनलाइन सर्विसेज जो होता है उसके थ्रू आप लॉगिन कर सकते हैं, और आप, अगर आपका यूएन नंबर एक्टिवेट नहीं है तो उसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं, और एक्टिवेट करने के बाद आप लॉगिन करके अपना क्लेम कर सकते हैं। ठीक है, तो वो डिटेल आपको मेंबर यूएन के लिंक पे मिल जाएगा। सेकंड, अभी जो आज का वीडियो मैं बना रहा हूँ वो मैं पासबुक के लिए बना रहा हूँ। ठीक है, तो पासबुक के लिए आप देख सकते हैं यहाँ मेंबर पासबुक करके एक लिंक अवेलेबल है, इस पर आपको जस्ट क्लिक कर देना है। तो मैंने जैसे ही क्लिक किया तो देखिए पेज लोड हो रहा है और इस तरह का एक डैशबोर्ड खुल जाएगा। इस तरह का जैसे ही डैशबोर्ड खुलेगा, आपके पास अगर यूज़र आईडी और पासवर्ड पहले से है, यूज़र आईडी आपका यूएन नंबर रहेगा हमेशा। एक बार और आप प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए कि यूज़र आईडी जो मांगा जाएगा वो हमेशा यूएएन नंबर ही रहेगा, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जो आपके सैलरी स्लिप पे अवेलेबल रहता है, या फिर फॉर्म 16 में भी यूएन नंबर अवेलेबल रहता है, आप वहाँ से भी यूएएन नंबर को निकाल सकते हैं। तो यूज़र आईडी हमको हमेशा यूएन नंबर देना है, पासवर्ड आपका जो आपने सेट किया है वो आपका पासवर्ड रहेगा। करने के बाद यहाँ देख सकते हैं कैप्चा डिटेल्स पूछा जा रहा है, तो ये मैंने एंटर कर दिया है एंड लॉगिन पे आपको क्लिक करना है।
जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे इस तरह से पेज लोड होगा। आप देख सकते हैं मेरा नाम यहाँ पे आ चुका है, वेलकम विवेक कुमार। उसके बाद मेंबर आईडी आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। सपोज़ अगर मान के चलिए आपने किसी एक ऑर्गेनाइजेशन में जॉब किया है तो आपका जो मेंबर आईडी दिखेगा वो सिर्फ एक मेंबर आईडी दिखेगा। अदरवाइज़ अगर आपने जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब किया है तो आपका उतना मेंबर आईडी दिखेगा वहाँ पे। तो जो भी आपका करंट ऑर्गेनाइजेशन रहता है, जैसे कि सपोज़ मान लीजिए मैं पिछले ऑर्गेनाइजेशन में तीन साल मैंने वर्क किया और अभी करंट में एक साल में दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में हो, तो होता क्या है कि जब आप जॉब ज्वाइन करते हैं तो उस टाइम एचआर एक फॉर्म फिलअप कराते हैं PF transfer के लिए। तो उस फॉर्म को फिलअप करने के बाद जो आपका प्रीवियस पीएफ रहता है वो आपका न्यू पीएफ में ट्रांसफ़र हो जाता है। UAN number as it is same रहता है, यूएन नंबर में कोई डिफरेंस नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे मेरा प्रेजेंट जो मेंबर आईडी है वो ये है, इसे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन अवेलेबल हैं। पहला है व्यू पासबुक, दूसरा है डाउनलोड पासबुक एंड तीसरा है व्यू क्लेम स्टेटस। तो व्यू क्लेम स्टेटस तब आपका काम आएगा जब आप यूएन के पोर्टल पे अपना क्लेम करते हैं, पैसा विड्रॉ करते हैं एंड पैसा विड्रॉ करने के बाद आपको जो क्लेम नंबर मिलता है वो यहाँ पे आप व्यू क्लेम स्टेटस में जाके क्लेम नंबर डालेंगे तो आप डिटेल्स चेक कर सकते हैं। वैसे अगर आप यहाँ पे मेंबर आईडी चूज़ कर लेते हैं तो फिर आपको क्लेम आईडी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपका डायरेक्ट यहाँ पे डिटेल्स शो कर देगा। तो चलिए मैं पहले व्यू पासबुक के पे क्लिक करता हूँ, देन आपको डाउनलोड पासबुक करके भी मैं दिखाऊंगा क्या है। तो जैसे ही मैंने व्यू पासबुक पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन वेरिएंट दिख रहा है जैसे मैंने आपको बताया था। और यहाँ नीचे भी आप देख सकते हैं कुछ अलग-अलग पार्टिकुलर्स हैं। जैसे ये सबसे पहले मैं ऊपर से स्टार्ट करता हूँ, स्टेप बाय स्टेप मैं अगर आपको समझाऊंगा तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो सबसे पहला ऑप्शन जो है टोटल ई ई बैलेंस जो है वो चार हज़ार सात सौ दो रुपये है। टोटल ई आर बैलेंस एक हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये है एंड टोटल बैलेंस इन दोनों को मिलाकर छः हज़ार एक सौ उनचालीस रुपये हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो है डिटेल्स ये क्या है। आप यहाँ पे इसका फुल फॉर्म भी देख सकते हैं, सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ आपको ट्रांजेक्शन डेट मिल जाएगा कि किस मंथ में आपका कितना पेमेंट जमा हुआ है और यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर आपको दिख जाएगा, यानी कौन से फाइनेंशियल ईयर में किस मंथ में आपका कितना अमाउंट डिपॉजिट हुआ है। आप यहाँ देख सकते हैं कंट्रीब्यूशन फॉर मंथ, यानी जिस मंथ का कंट्रीब्यूशन है वो यहाँ पे आपको दिखेगा पर्टिकुलर्स में। डिपॉजिट यानी एम्प्लॉई शेयर, यानी एम्प्लॉई का जो शेयर है वो कितना है एंड एम्प्लॉयर शेयर का मतलब है कंपनी ने कितना रुपए आपके बिहाफ में डाला है पीएफ फंड में। और यहाँ पे विड्रॉल्स का डिटेल दिख जाएगा आपको। अगर आप कोई फंड विड्रॉ करते हैं पीएफ अकाउंट से, जैसा मैंने आपको कल बताया, कल के वीडियो में बताया था कि आप यूएन के पोर्टल पे जाके डायरेक्ट विड्रॉ कर सकते हैं, तो उस सिचुएशन में अगर आप जो भी अमाउंट विड्रॉ करेंगे वो आपका इस सेक्शन में दिखेगा, एम्प्लॉय शेयर के सेक्शन में। एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर शेयर के सेक्शन में कुछ भी आपको नहीं दिखेगा। उसके बाद आप लास्ट देख सकते हैं पेंशन कंट्रीब्यूशन है, जो कि पेंशन कंट्रीब्यूशन का अमाउंट आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। ठीक है, इसके ऊपर मेरा एक ब्लॉग भी मैंने बनाया हुआ है, उसमें मैंने डिटेल से लिखा हुआ है कि एम्प्लॉय शेयर कितना होता है और एम्प्लॉयर का शेयर कितना होता है और एम्प्लॉयर पेंशन में कितना मतलब कंट्रीब्यूशन देते हैं एंड पीएफ पार्ट में कितना कंट्रीब्यूशन देते हैं, वो पूरा डिटेल मैंने अपने ब्लॉग में लिखा हुआ है। मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ब्लॉग का लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। इनकेस अगर कोई डाउट होता है मेरी वीडियोस देखने के बाद एंड मेरे ब्लॉग्स को पढ़ने के बाद, तो फिर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका सॉल्यूशन आपको इमीडिएटली कमेंट बॉक्स में ही दे दूंगा। ठीक है, तो इस तरह से मैं आपको डिटेल्स क्लियर कर दूंगा, आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा इस सब्जेक्ट के ऊपर। ठीक है, तो चलिए डिटेल्स के आगे बढ़ते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 2020 यानी कि मार्च का जो कंट्रीब्यूशन है फाइनेंशियल ईयर 1920 का, वो मेरा एम्प्लॉय शेयर है सत्रह सौ पैंतीस रुपये, यानी कि मेरा खुद का जो शेयर है वो सत्रह सौ पैंतीस रुपये है। एम्प्लॉयर का शेयर है पाँच सौ तीस रुपये। किस में? एम्प्लॉयर का जो शेयर है पाँच सौ तीस रुपये वो मेरे पीएफ अकाउंट में है। एंड जो पेंशन कंट्रीब्यूशन में कंट्रीब्यूशन किया एम्प्लॉयर ने वो बारह सौ पाँच रुपये है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोट कीजिएगा, आपका जितना पैसा कटेगा, आपकी जो सैलरी स्लिप है, सपोज़ मान लीजिए आपका दो हज़ार रुपये पीएफ में कट रहा है, ठीक है, तो अगर आपका दो हज़ार रुपये पीएफ में कट रहा है तो ऑर्गेनाइजेशन जो आपकी कंपनी है वो भी दो हज़ार रुपये आपके पीएफ में देगी। बट जो कंडीशन है कि ऑर्गेनाइजेशन जो दो हज़ार रुपये देगी उनका मैक्सिमम अमाउंट पेंशन कंट्रीब्यूशन में जाता है एंड अराउंड थ्री और three point three three percent amount जो होता है वो पीएफ कंट्रीब्यूशन में जाता है, यानी कि जो मैक्सिमम पार्ट रहेगा वो पीएफ पेंशन के अंतर्गत जाएगा। तो मैं आपको इसका डिफरेंस भी बताऊंगा कि पेंशन में और पीएफ में क्या डिफरेंस होता है और कौन सा पैसा आपको मिलता है और पेंशन में ज़्यादा अमाउंट जाने से क्या नुकसान है, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, तो देख सकते हैं ये मेरा एम्प्लॉयर शेयर, अब मैं आपको कैलकुलेट करके भी दिखा दे रहा हूँ। जैसे यहाँ देख सकते हैं एम्प्लॉय शेयर सत्रह सौ पैंतीस रुपये है, एम्प्लॉयर शेयर जो है पीएफ अकाउंट में पाँच सौ तीस रुपये है एंड पेंशन में बारह सौ पाँच रुपये। आप जब बारह सौ पाँच रुपये और पाँच सौ तीस रुपये को जोड़ेंगे तो ये आपका टोटल सत्रह सौ पैंतीस रुपये हो जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं सत्रह सौ पैंतीस रुपये मेरे सैलरी से कटा है एंड सत्रह सौ पैंतीस रुपये कंपनी ने डिपॉजिट किया है, जिसमें से पेंशन में कंपनी का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है। ठीक है, तो आप ये इस तरह से चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्लेम की बात रही तो सपोज मुझे जब भी क्लेम करना होगा तो ये जो एम्प्लॉई शेयर का पार्ट है यानी चार हज़ार सात सौ दो रुपये जो है, मैंने अभी रिसेंट जॉब ज्वाइन किया था तो इस वजह से ये मेरा पुरानी कंपनी है, तो उस वजह से ये मेरा पीएफ अमाउंट कम दिख रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आपका चार हज़ार सात सौ दो रुपये में से आप eighty five percent max to max आप विड्रॉ कर सकते हैं। अभी बहुत सारे इंक्लूजन भी ऐड हुए हैं, जैसे कोरोना वायरस पेंडेमिक की वजह से आप पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। In case of job loss होता है, दो महीने से आपकी सैलरी नहीं आ रही है तो उस सिचुएशन में आप पैसे विड्रॉ कर सकते हैं पीएफ अकाउंट से, या फिर घर बनाने के लिए आपको कुछ एक्सपेंसेस आ रहे हैं तो उसके लिए आप पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। बट हर एक चीज़ के लिए कंडीशन अलग-अलग है और मैं वो कंडीशन वाइज आपको एक नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर मैं इसी वीडियो में मैंने बताना चालू किया वो सारी डिटेल्स तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ डिटेल्स बता रहा हूँ कि कैसे कितना अमाउंट आप विड्रॉ कर सकते हैं और किस पार्ट से आपका पैसा विड्रॉ होगा, उस चीज़ के बारे में मैं सिर्फ आपको आज डिटेल दे रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी उसमें मैं आपको प्रॉपर जो पेंडिंग क्वेश्चन क्वेरीज हैं, जो पेंडिंग डिटेल्स हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोज़ में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप जब भी विड्रॉ करेंगे तो ये जो अमाउंट है एम्प्लॉय शेयर, एम्प्लॉय शेयर का मैक्स टू मैक्स आप 85% विड्रॉ ही कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। अब मैं आपको जो नुकसान है पेंशन कंट्रीब्यूशन में ज़्यादा पेमेंट जाने का वो मैं बताता हूँ, और जो बेनिफिट है वो भी मैं आपको बताऊँगा। ऐसा नहीं है कोई भी चीज़ होती है तो उसका कुछ प्रोज होता है तो कुछ कॉन्स होते हैं, ठीक है। तो मैं दोनों ही चीज़ आपको बताऊँगा। पेंशन कंट्रीब्यूशन में जो पैसे डिपॉजिट होते हैं उसमें लॉस हम लोग का क्या है, या फिर कोई भी एम्प्लॉय है जो जॉब कर रहा है उनका लॉस क्या है कि पेंशन का पैसा आप with before fifty eight sorry before sixty आप विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। फिर एक कंडीशन है कि अगर आपने कंटिन्यू 10 साल जॉब कर लिया है, ऐसा जो मैंडेटरी नहीं है कि आपका एक ही कंपनी में 10 साल जॉब होना चाहिए। सपोज मैंने मान लीजिए कंपनी ए में 5 साल जॉब किया है एंड कंपनी बी में मैंने 3 साल जॉब किया एंड कंपनी सी में मैंने 2 साल जॉब किया है, तो मेरा टोटल टेन्योर जो है 10 ईयर्स अगर कंप्लीट हो जा रहा है सेम यू एन नंबर पे, यू ए एन नंबर मेरा चेंज नहीं होना चाहिए। अगर कंप्लीट हो जाता है मेरा 10 ईयर्स तो भी मैं पेंशन का पार्ट विड्रॉ कर सकता हूँ। वो कुछ फिक्स अमाउंट होता है वो मैं विड्रॉ कर सकता हूँ। 100% आपका फिर भी विड्रॉ नहीं होता है। और क्या कितना परसेंटेज विड्रॉ होता है वो मैं आपको डिटेल्स नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो ये एक नुकसान है हमारा कि पेंशन का पैसा बिफोर 10 इयर्स या फिर 60 साल के पहले यानी 60 इयर्स की एज कंप्लीट होने के पहले हम विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। फ़ायदा क्या है? देखिए, पेंशन कंट्रीब्यूशन में अगर आपका अमाउंट ज़्यादा डिपॉजिट हो रहा है और इन केस आप जानते हैं कि नहीं मुझे जॉब ही करना है लाइफ टाइम, मुझे कोई एंटरप्रेन्योर नहीं बनना है, मुझे कोई बिजनेस नहीं करना है, और आपको पता है कि मुझे अपनी 60 इयर्स की एज तक जॉब करना है तो जॉब से मुझे रिटायरमेंट लेनी है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि आपका मैक्सिमम जो अमाउंट है वो पेंशन में जमा हो रहा है और इस वजह से क्या है कि 60 इयर्स के बाद आपको जो पेंशन अमाउंट मिलेगा वो एक अच्छा खासा अमाउंट आपके हाथों में आएगा एवरी मंथ। तो ये एक बेनिफिट है पेंशन का, ठीक है। तो इस तरह से पेंशन का बेनिफिट है। और उस टाइम क्या है कि आप लमसम अमाउंट भी ले सकते हैं या फिर वेरिएंट करके ले सकते हैं। सपोज़ आपको per month E M per month जैसे ई एम आई चलता है उस तरह से आपको पर मंथ पेंशन अमाउंट चाहिए तो उस तरह से भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड पासबुक, आप जैसे ही डाउनलोड पासबुक पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए डाउनलोड फाइल पे आपको क्लिक करना रहेगा। ये देखिए ये पीडीएफ फॉर्म में आपका फाइल डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप इसे ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद देखिए लोड हो रहा है। देखिए यहाँ पे आपका स्टेबलाइजमेंट आईडी नेम, उसके बाद मेंबर आईडी नेम, उसके बाद office name, UAN number and जो अमाउंट आपका डिपॉजिट हुआ है वो सारा डिटेल्स यहाँ पे अवेलेबल है मंथ वाइज। तो इस तरह से आप स्टेटमेंट या फिर आप पासबुक भी बोल सकते हैं, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं अपनी सारी डिटेल्स। तो आई होप आपको इस वीडियो में ये चीज़ें समझ में आई होंगी। इन केस अगर आपके पास कोई क्वेरी रह जाती है इस वीडियो के बाद भी, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट, तो आज की वीडियो में इतने ही और tata bye bye. Next video में मैं आपको कुछ नई डिटेल्स के साथ नया वीडियो लेके आऊँगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप अगर लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है और मैं मोटिवेट होता हूँ नई नई वीडियोस बनाने के लिए नए डिटेल्स के साथ।